नमस्कार, मैं वरुण मिश्रा और आप देख रहे हैं News24 Bite। अभी मैं मौजूद हूँ Raxaul के सोनारपट्टी रोड में राजश्री दुकान में, और एक होनहार बच्चों ने अपने माँ बाप का और इस Raxaul शहर का कितना नाम रोशन किया है आप देखेंगे। और मैं मिलूंगा उस बच्चे से अभी और दिखाऊंगा कि उस बच्चे ने इस Raxaul के छोटे बच्चों के लिए और माता-पिताओं के लिए क्या एक मिसाल कायम किया और क्या जानकारी देना चाहता है। चलिए मैं अभी आप उस बच्चे से मिलाता हूं और दिखाता हूं कि ये बच्चा 12 साल के उम्र में, इतनी कम उम्र में Sainik School की तैयारी की और तैयारी करने के बाद पहले ही अटेम्प्ट में इस बच्चे ने उसमें चयन करके और अपने माता-पिता को और इस Raxaul शहर को बहुत ही गौरवान्वित किया है। चलिए मैं अभी इस बच्चे से मिलता हूं। बाबू, आपका नाम क्या है?
शशि शेखर कुमार।
आप कहाँ से पढ़ाई की हैं?
Raxaul से ही किए हैं।
आपकी प्रारंभिक शिक्षा जो है, अभी इससे पहले आप किस स्कूल में पढ़ते थे?
संत माइकल स्कूल में।
संत माइकल स्कूल में। और आप जो Sainik School का तैयारी किए वो किसके पास किए, वो कौन सा इंस्टीट्यूट है?
सेवक संजय नाथ कोचिंग संस्था है, अशोक सर उसके प्रोपराइटर हैं।
और आप जो चयन हुए हैं इसका श्रेय आप किसको देना चाहते हैं?
अशोक सर को।
अशोक सर को। और आप किससे प्रेरित हुए और इसमें आपको कौन प्रेरणा दिया कि नहीं बाबू आप Sainik School का ही तैयारी करो?
इस, मतलब हम हमको मतलब मेरा इच्छा है कि कोई बड़ा अफसर बने हम, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही भ्रष्टाचार होता है, तो उसी को सुधारने के लिए।
अच्छा, आप पढ़ाई पूरी करके आप क्या बनना चाहते हो?
आईएएस ऑफिसर।
और जब आप आईएएस ऑफिसर बन जाओगे तो भ्रष्टाचार के खिलाफ आपकी क्या कूटनीति होगी?
भ्रष्टाचार के, के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे हम। यहाँ पर बहुत सारे नेता आते हैं जो पटना से आते हैं, मोतिहारी से आते हैं, तो यहाँ पर बस बोल के चल जाते हैं, घूस लेकर चल जाते हैं, तो ऐसा काम नहीं होने देंगे हम।
आपका घूस के प्रति कैसा कदम रहेगा?
घूस हम नहीं लेंगे और ना ही किसी को लेने देंगे।
क्योंकि यहाँ पे जो भी ऑफिसर आते हैं, जो भी नेता लोग आते हैं, वो लोग घूस, चूँकि हमारा बिहार है और बिहार में बहुत ज़्यादा घूसखोरी है, तो इस पे आप ज़रूरी नहीं कि आप Raxaul शहर में ही आप आईएएस ऑफिसर बन के आओगे, आप जहाँ भी जाओगे वहाँ के लिए, आप उस शहर के लिए, उस ज़िला के लिए आप क्या करोगे?
हम उस ज़िला को सुधार देंगे पूरा अच्छी तरह से।
पूरी अच्छी तरह से आप सुधार दोगे?
जी, सुधार देंगे।
चलिए, और आप अपने माता-पिता से प्रेरित हुए कि आप अपने से ही मन में लिए कि नहीं मुझे आईएएस ऑफिसर ही बनना है?
मेरे पापा भी बोलते थे और मैं अपने आप से भी प्रेरित हुआ कि आईएएस बनना चाहिए।
आप 24 घंटा का दिन और रात मिला के 24 घंटा होता है, आप उसमें कितने देर मेहनत करते हैं और पढ़ाई करते हैं?
आठ घंटा पढ़ते हैं।
आठ घंटा पढ़ते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलिए, मैं अभी इनके पिताजी से मिलूंगा और बात करूंगा कि उनका इस पे क्या कहना है। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
ट्वेंटी फोर न्यूज़ का मैं स्वागत करता हूँ।
और आपके बच्चे का जो ये लगन है, आप इसको मतलब कौन सा शिक्षा दिए हैं, क्या इस बच्चे को मतलब शुरू से किस सांचे में डालें कि ये बच्चा गौरवान्वित होकर और इतनी छोटी सी उम्र में Sainik School वो भी तैयारी करके फर्स्ट अटेम्प्ट में और 12 साल के उम्र में इतनी नन्हे से उम्र में ये क्रैक किया।
ये तो हर गार्जियन अपने बच्चा को मतलब गार्डिंग करता है। हम भी वही किए थे जो हर गार्जियन करता है। लेकिन कुछ कुछ बच्चा गार्डिंग से अलावा निकल जाता है, एक्स्ट्रा निकल जाता है। और वहीं इसी का नतीजा है कि आज Sainik School में तीसरा नंबर में लाया है।
चलिए, और आप इस बच ये इस बच्चे का तीसरा रैंक आया है पूरे बिहार में, इनके पिताजी ने बताया कि तीसरा रैंक आया है। और आप यहाँ के जो भी गार्जियन हैं, जो भी बुद्धिजीवी हैं या जो भी बच्चे हैं, आप उनको क्या राय देना चाहेंगे?
उनको राय देना देना यही चाहते हैं कि वो जो भी कंडीशन में हो, पैसा बचा कर ना रखे, बच्चे, बच्चा को अच्छा शिक्षा दें, जिस तरह हमने दिया। हमने अपने पास एक रुपया न रख कर भी बच्चा को पढ़ाना का काम किया और जिसका नतीजा निकला ये कि आज मेरा बच्चा मेरे सामने रिजल्ट लाया।
अच्छा, इनका जो सिलेक्शन हुआ है वो हमारे इंडिया के किस स्कूल में हुआ है?
आपको Sainik School में हुआ है, ए, आपको गुजरात का कहाँ पे हुआ है बाबा? बालाचंडी गुजरात में हुआ है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मैं वरुण मिश्रा और आप देख रहे हैं News24 Bite.